यो व्हाट्स अप गाइस कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं रेंच सिमुलेटर हाँ तो मुझे मालूम है कि लास्ट एपिसोड डाले हुए पूरा का पूरा एक महीना हो चुका है बट आज के इस वाली वीडियो में हम लोग सच्ची में रेंच सिमुलेटर के अंदर बहुत ज़्यादा अमीर बनने वाले हैं। ऑल राइट गाइस तो ये मैं आ चुका हूँ अपने प्यारे से रेंच पे और आज ना काफ़ी ज़्यादा सही मौसम भी हो रहा है। वैसे वेट शायद आप में से बहुत से लोग भूल चुके हो कि आखिरकार ये रेंच सिमुलेटर है क्या, इस गेम में करना क्या होता है। मैं आप लोग को दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूं। तो बेसिकली इस गेम में ना हमें सिर्फ और सिर्फ अपने ग्रैंडफादर की लास्ट विश फुलफिल करनी है, क्योंकि हम लोग ना बचपन में एक दूसरी कंट्री में पढ़ाई करने के लिए मीन्स हायर स्टडीज़ के लिए बाहर चले जाते हैं, बट जब वापस आते हैं तो पता चलता है जो अपने ग्रैंडफादर थे वो अब गुजर चुके हैं। और उनके घर में हमें एक लेटर मिलता है जिस लेटर में बस ये लिखा है कि उनका जो घर है उसे बस दोबारा से बना देना, और यही उनकी लास्ट विश है जो कि मैंने समझ लो ऑलमोस्ट पूरी कर दी है। ये जो आप सामने इतनी बड़ी बिल्डिंग देख पा रहे हो ना, यहीं पर अपने ग्रैंडपा का रेंच हुआ कर, मतलब कि उनका घर हुआ करता था, जिसे मैंने तोड़ के दोबारा से बना दिया है। बट तो इनकम्प्लीट है कॉज अभी इसमें कई जगह पर पेंट करना बाकी है। अंदर तो कुछ भी काम हुआ ही नहीं है, मतलब कह सकते हो कि बस एक ढांचा तैयार हो गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा सही तरीके से मैंने बनाया। मतलब आप देख सकते हो भाई क्या ही स्पेस मैनेज हो रखा है यहाँ पर। आ, ये गेट उल्टे के खुलते हैं हमेशा, मैं बाहर से आता हूँ मुँह पे खुल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ना मैंने एकदम मस्त जगह बनाई ताकि कल को मैं अपनी गाड़ी लेकर आऊँ तो मैं अपने ऐसे गैराज में ना लाके खड़ी करूँ, बल्कि यहाँ पर लाके पार्क करूँ और जब मेरे को जाना हो तो मैं अपनी गाड़ी लेके यहाँ से चले जाऊँ। बाकी घर की एंट्री बैक साइड से भी है तो फ्रंट साइड से भी है। सोच ओ फ्रंट साइड से प्लस यहाँ पर लेफ्ट साइड से भी है कि अगर गाड़ी से आते तो डायरेक्ट घर में आ जाएंगे। और ऊपर वाले फ्लोर पे पहले थोड़ा सा अलग एरिया, अंदर वाला रूम भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं है, बट ठीक है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़ी बालकनी है। बट फिर मैंने ये वाली लकड़ी क्यों लगाई है, रुक जाओ इसे मैं तोड़ देता हूँ, ये गंदी लग रही है। हाँ अभी एकदम परफेक्ट है। तो इन सब जगह पर ना यार मेनली पेंट होना बाकी रह गया जो कि मैं कर दूंगा। ये टॉप फ्लोर है, ये भी काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। ये गेट, ये वाला गेट कहाँ जाता है? अच्छा सॉरी, ये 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 स्टोर रूम आप कह सकते हो, पता नहीं गलती से मेरे से बन गया था। बाकी ठीक है, यहाँ से नीचे चलते हैं क्योंकि आज ना हमें बहुत ज़्यादा काम करना है। तो प्रॉब्लम क्या आ रही है ना मेरे को, मेनली सबसे पहले तो रेंच सिमुलेटर में बहुत ज़्यादा रिच बनना है, क्योंकि जब हम लोग रिच बनेंगे तभी तो इस घर को एकदम लग्जरी बना पाएंगे। वैसे भी इसकी लुक तो फुल एकदम लग्जरी मेंशन वाली आ गई है। लास्ट वीडियो में भी आप में से बहुत से लोगों ने इसे ten out of ten marks दिए थे, बस थोड़ा पेंट्स वगैरह कहीं पर बाकी रह गया जो कि मैं कर दूंगा। तो हाँ प्रॉब्लम मैं बताता हूँ अभी आ क्या रही है कि जो हम पैसा कमाते हैं ना इन पिग के थ्रू, आ, तो ये जो पिग है ना ये बहुत ज़्यादा खाना भी खाते हैं। तो दिक्कत खाने की भी नहीं है। दिक्कत यह है कि खाना मुझे बार बार ही लेने जाना पड़ता है, फिर ऐसे ये जो बैग्स हैं इन्हें यहाँ पर ला के रखना पड़ता है, फिर उन बैग से उठा के इसके अंदर डालना पड़ता है, जो कि यार सच्ची में बहुत ज़्यादा बोरिंग काम है। तो इसी काम को ना पूरा परमानेंटली निपटाने के लिए ना मुझे यहाँ पर एक ऑटोमेटिक मशीन बनानी पड़ेगी, जिसके अंदर बस खाना अपने आप भरेगा एक ही बार में, और फिर वो सारा का सारा खाना इन पिग तक मतलब उन बाउल में ऑटोमेटिकली चले जाएगा। और सेम टू सेम वैसी वाटर की भी बनेगी, जिससे मतलब अंडरग्राउंड पानी जो है डायरेक्ट उनके बाउल में पहुंचेगा। पर वो सब बनाने के लिए मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए होगा और बहुत सारा पैसा आएगा पिग से, क्योंकि ये जो आप देख पा रहे हो ना फ्रीजर, इसके अंदर पिग का हम लोग मीट भर के ले जाने वाले हैं। यानी कि आज मैं अपने सारे के सारे पिग्स की बलि चढ़ाने वाला हूँ। उनको मारेंगे, उनसे जो मीट मिलेगा उसको बेचेंगे और जो पैसा आएगा उससे हम लोग यहाँ पर बहुत सारी विंड मिल बनाने वाले। विंड मिल नहीं, उसको पता नहीं क्या, एक तो विंड मिल बनेगी, दूसरे वाले को पता नहीं है बोलते क्या है, बट ठीक है। तो अभी ना मेरे को सबसे पहले जाना है जनरल स्टोर और वहां से ना बहुत सारे फ्रीजर लेकर आने हैं जिसके अंदर मैं पिग का मीट रखने वाला हूँ, क्योंकि फ्रीजर में मीट नहीं रखेंगे तो मीट खराब हो जाएगा। बट एक दो बॉक्स नहीं लाने, बहुत सारे बॉक्स लाने हैं, इसलिए मैं पूरा का पूरा ट्रेलर लेकर जाने वाला हूँ अपने साथ। लेकिन ट्रेलर पे वुड लोड हो रखी है तो पहले सारी की सारी अनलोड करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो सारी की सारी वुडन प्लैंक्स जो है मैंने उठा के नीचे रख दिए हैं। अभी जल्दी से अपनी गाड़ी में बैठते हैं। ओए, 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 वेट, ये, ये से अटैच कैसे नहीं था, रुक जाओ, मुझे इसे दोबारा से अटैच करना पड़ेगा। अभी तो खाली हाथ ही निकल लेते हैं हम लोग सस्ते में, ठीक है। बाकी अपनी गाड़ी में ना थोड़ा बहुत फ्यूल कम है यार, कसम से ना डबल डबल काम करना पड़ जाता है। तो अभी मेरे को इसमें फ्यूल भी भरवाना होगा। वेट, शायद नहीं भरवाना होगा, क्योंकि सामने जो अपना गैराज है ना उसमें मैंने दो फ्यूल टैंक्स इमरजेंसी के लिए रखे हुए हैं। अगर उसके अंदर फ्यूल टैंक मिलते हैं तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, अपना काम ऐसे हो जाएगा। मैं पहले एक बार चेक करके आ जाता हूँ। अरे ब्रेक लग जा भैया, क्या हो गया? हेलो <laughs> भाई, गाड़ी ही नहीं रुक रही है। हाँ तो यहाँ पर दो फ्यूल टैंक है, ये वाला तो खाली है, ये वाला पूरा भरा हुआ है। Let's go, fuel का काम हो गया। इसके अंदर जल्दी से हम लोग इंसर्ट करते हैं। ओके, तो गाड़ी का फ्यूल पूरा भर चुका है। गैस कैन अपने साथ ही ले चलते हैं, बाय चांस बीच रास्ते में खत्म हो जाएगा तो दोबारा से भर लेंगे। Let's go, अभी फटाफट से निकलते हैं सीधा जनरल स्टोर के लिए। ऑल राइट गाइस, तो ये मैं अपनी गाड़ी लेकर पहुंच चुका हूं सीधा जनरल स्टोर पे। और कसम से इस छोटी सी गाड़ी को इतने बड़े ट्रेलर के साथ अटैच करके चलाना ना बहुत ही ज्यादा बेकार है, <laughs> मतलब पूरी डिसबैलेंस हो जाती है भाई ये गाड़ी। ठीक है, तो मुझे यहाँ से बहुत सारे कूलर खरीदने थे। वैसे कूलर फ्रीजर एक ही बात है, मैं से इतनी देर से फ्रीजर बोल रहा था। हाँ, तो मुझे यहाँ से इसे ट्वेंटी ले जाने चाहिए, शायद ट्वेंटी नहीं ज़्यादा ले चलता है क्योंकि ये हमेशा काम आने वाले हैं। तो थर्टी पीस मैं खरीद लेता हूँ। उम, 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 अपने पास इतना पैसा नहीं है तो मुझे यहाँ से ट्वेंटी एट परचेस करने होंगे। Let's go भाई, इतने सारे कूलर्स तो मुझे लोड कराने में भी टाइम जाएगा। ठीक है, जल्दी जल्दी उठा के यहीं पर रखते जाते हैं। ओके गाइस, तो सारे के सारे कूलर्स उठा के मैंने अपने इस ट्रेलर पे लोड करवा दिए हैं। एक बार इसके नीचे चेक कर लेता हूँ, कुछ रह तो नहीं गया ना। वैसे हाँ, शायद से पूरे के पूरे ट्वेंटी एट्स मैंने रखवा लिए हैं। बट वेट, जाने से पहले ना मुझे एक चीज़ और लेनी है। अभी मुझे उन पिग को मारना है और पिग को मारने के लिए गन तो मेरे पास है बट उसके लिए एमुनेशन चाहिए होगी थोड़ी सी तो यहाँ पर थोड़ी सी बुलेट्स भी परचेज कर लेता हूँ। तो मेरे पास ये नॉर्मल सी हैंड गन है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इससे हम लोग पिक को मार देंगे। Let's go यहाँ पर ये एमुनेशन आई थी जो कि मैंने दोनों की दोनों उठा लिया है। अभी फटाफट से अपनी गाड़ी लेकर हम लोग वापस से पहुँचते हैं अपने रेंच पे। ओके तो ये मैं पहुँच चुका हूँ अपने रेंच के बार्न हाउस पे। फटाफट से अपनी कार को यहीं पर पार्क करते हैं और अभी जल्दी से अंदर चल के अपने पास जितने भी पिक्स हैं ना, अभी मुझे इन्हें मारना पड़ेगा। सॉरी दोस्तों बट मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये लोग खाना खा नहीं रहे हैं क्या? पता नहीं यार, क्योंकि इतनी देर में तो ये फ़ूड खत्म कर देते थे। ये लो, जाने से पहले थोड़ा बहुत खाना और खा लो, तुम भी क्या याद रखोगे। बट ठीक है, मेरे पे इतना टाइम नहीं है कि तुम्हें खाना खाने का वेट करूंगा। एक गया, दूसरा गया, ती, तेरी भैंस की भाग रहा है कितनी तेज, रुक निकल यहाँ से। तीसरा गया, मैं दो छोड़ दूंगा, एक फीमेल एंड एक मेल, ताकि वो लोग ब्रीड हाँ एक ये वाला छोड़ देते हैं और एक ये वाला पिग छोड़ देते हैं। ये बहुत बड़ा हो गया, इसे मार देते हैं। छोटा पिग छूटेगा ना तो बढ़िया है। रुक जाओ, रीलोड करने दो, सबके सब मरोगे अभी। हाँ यहाँ पर छोटे छोटे पिग भी बहुत सारे हैं, मेरा इनको तो मारने का मन नहीं कर रहा है, तो छोटे वाले पिग को छोड़ देते हैं, क्योंकि उनको मारने का कोई फायदा भी नहीं है और उनसे हमें ज़्यादा मीट मिलने भी नहीं वाला है। बाकी यहाँ पर जितने भी बड़े वाले पिग थे ऑलमोस्ट सबको मैंने मार दिया है। हाँ कोई बचा है क्या? हाँ सबके सब गए भाई, बेचारे छोटे वाले पिग इधर से उधर भागने में लगे हुए हैं। और जैसे ही मैंने पिग को मारना शुरू करा, बाहर बहुत जोरों की बारिश भी शुरू हो गई है। कुछ खतरनाक होने वाला है क्या भाई? हेलो, फटाफट से अभी इन पिग्स की स्किन रिमूव करके इनका मीट पूरा का पूरा बाहर निकालते हैं। भाई बहुत ज़्यादा हो चुका है ये। सारे के सारे पिग की स्किन मैंने रिमूव कर दी है, मीट भी यहाँ पर आ चुका है। अब मुझे नए वाले कूलर्स लेकर आने हैं और उसके अंदर सबके सब भरने हैं, ठीक है। ऑल राइट, तो सारे के सारे कूलर मैंने वहाँ से अनलोड करवा दिए हैं। अभी जल्दी से एक एक करके भरना स्टार्ट करते हैं इनमें। भाई बहुत सारा मीट है, इसे तो भरने में भी बहुत ज़्यादा टाइम जाने वाला है। मैंने सारे के सारे डब्बे अंदर ला के रख लिए ताकि कम से कम टाइम लगे। ऑल राइट गाइस, तो मैंने ऑलमोस्ट सारा का सारा मीट उठा के इन बॉक्सेस में भर दिया है और यहाँ पर बस अब दो तीन पीस और बचे हैं, इसको भी उठा के जल्दी से इस बॉक्स को हम लोग रखते हैं यहाँ पे। भाई अपने पास ना बहुत ज़्यादा डब्बे हो चुके हैं, ये देखो यहाँ पर इतने सारे हैं और पीछे भी ये सारे हैं जो कि मैंने पहले के कलेक्ट करे हुए हैं। अभी मुझे एक छोटा सा काम करना होगा कि वो जो अपनी गाड़ी है ना जिसके अंदर मुझे ये सब लोड करा के बेचने के लिए जाना है, मैं सोच रहा हूँ उस गाड़ी को ना अंदर लेकर आते हैं, क्योंकि एक एक डब्बा मैं बाहर ले जाके लोड कराऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, इसलिए फटाफट से गाड़ी अंदर लेकर आते हैं। ऑल राइट, तो आगे से मैंने गाड़ी भी एकदम मस्त घुमा लिया है। अब बस आगे चल के गेट खोलते हैं। शायद से अपना ये जो गाड़ी है ना अंदर चले जाना चाहिए दोनों गेट खोलने के बाद। देखने में तो लग रहा है चले जाएगा।
लेकिन थोड़ी बहुत बड़ी भी लग रही है, हो सकता है अटके, ये अटक गई। वैसे ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ से भी हम लोग एकदम मस्त लोड करवा सकते हैं एक एक करके। Good morning guys, next day हो चुका है और मैं सो के उठ गया हूँ। लास्ट नाइट में सारे के सारे कूलर्स अपने कार के ट्रेलर पे लोड करवा के सो गया था। आज इन सभी को बेचने जाना है, बट हाँ उससे पहले मैं एक काम करता हूँ, जब हम लोग बाहर जा ही रहे हैं तो यहाँ से कुछ ना कुछ एग्स भी कलेक्ट कर लेता हूँ जो कि मेरी चिकन ने दिए हैं। फटाफट से भाई एग मुझे उठाने हैं, नीचे मत कूदना कोई भी, सबके सब अंदर रहना। रुको मैं अपनी पहले लाइट बंद कर लेता हूँ, रात में काम कर रहे थे इसलिए लाइट मैंने जला रखी थी। बाकी चिकन कूप में कितने सारे चिकन हो चुके हैं और बहुत सारी जो एक बास्केट पड़ी हुई थी ना, इसमें से भी निकल के बाहर गए हैं। ठीक है यार, सब कुछ एकदम ओके है। फटाफट से अभी हम लोग इसको यहाँ पर रखते हैं, लगे हाथ इसको भी जनरल स्टोर पे बेच देंगे। फटाफट से अभी गाड़ी में बैठना है और जल्दी से चलना है सीधा मैकडी के बर्गर शॉप पे, क्योंकि वहां पर ये जो मीट है ये बहुत महंगा बिकने वाला है। ओके, तो ये मैं अपने ट्रेलर को लेकर पहुंच चुका हूं सीधा बेस्ट बर्गर रेस्टोरेंट पे। तो फटाफट से भी इसके लोडिंग एरिया पे ले जाके अपनी गाड़ी खड़ी करते हैं। मैं कह रहा हूं ना यार, इस टाइम पे इस छोटी सी गाड़ी को ड्राइव करने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है इस बड़े से ट्रेलर की वजह से। मैं इसमें रेस दे रहा हूं तो रेस जा नहीं रही और फिर झटके से स्पीड पकड़ रहा है भाई और आगे जाके भिड़ जा रहा है। रुक जाओ, मुझे इसे घुमा के ना एक बारी सही सही ला। अब इस बारी हो जाएगा, इस बारी हो जाना चाहिए। ओ, वेट, एक बारी और ट्राई। ओके, तो फाइनली एकदम सेफ तरीके से यहाँ तक पहुंच चुका है। अभी अपनी गाड़ी से बाहर निकलते हैं और रेस्टोरेंट के अंदर चलते हैं। अंदर जाने का रास्ता भी ब्लॉक हो गया भाई इस दो कोड़ी के ट्रेलर की वजह से। मैं एक ट्रक परचेज कर लूँगा, वो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा। वैसे हाँ, अभी प्राइस जो है वो, अ, वाइल्ड मीट पे 1.4 चल रहा है, ज़्यादा तो प्राइस नहीं दे रहे बट ठीक है। ओके अंकल, मैं यहाँ पर आपसे सारा का सारा मीट बेच रहा हूँ। देखते हैं हमें टोटल कितना। भाई साहब वेट, इलेवन थाउजेंड, इलेवन नहीं ट्वेल्व कह सकते हो आप लोग, सिर्फ और सिर्फ दो सौ डॉलर्स कम है भाई। ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर्स में सारा का सारा मीट अपना बिक चुका है, मतलब अपना नहीं, इन बेचारे पिग्स का मीट बिक चुका है। और अभी ये जो पैसा है ना, इसको मैं लेकर जाने वाला हूँ सीधा हार्डवेयर स्टोर पे, क्योंकि वहां से मुझे ना कुछ मेटल खरीदना है। यार ये गाड़ी अटक रही है भाई, पता नहीं कहाँ पे। इसकी ऐसी की तैसी रुक जाओ, मुझे ना इसे ठोक के ही बाहर निकालना होगा। मैंने अभी इसे पहले तो अनहैच करा है और ये दे दी टक्कर। भाई इस ट्रेलर को अपने साथ लेके चलना ना कसम से अपने आप में एक बहुत बड़ी मुसीबत है। मतलब कि यार कहीं पर भी अगर ये अटक गया ना तो लेने के देने पड़ जाते हैं और हल्के से टर्न में ही पता नहीं क्या हो जाता है। मतलब जब ज़्यादा स्पीड होती है तो भाई ये बिल्कुल ड्रिफ्ट कहा जाता है कसम से। अभी मैं एकदम लो स्पीड पे चलाने वाला हूँ। हाँ तो मैं ये कह रहा था कि हार्डवेयर स्टोर से ना मुझे बहुत सारा मेटल खरीदना होगा और इस ट्रेलर को मैं अंदर नहीं ले जाने वाला, मैं मेटल उठा के ले आऊँगा, यहाँ रख दूंगा। तो उस जो, जो मेटल यहाँ से खरीदेंगे ना, उसी से हम लोग बहुत सारी चीज़ें बनाने वाले हैं। मतलब जितनी भी चीज़ें हम बनाएंगे उसमें मेटल का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। फॉर एग्जांपल अगर हमें कमरे में ट्यूबलाइट भी लगानी है तो उसमें अपना ये जो मेटल है काम आने वाला है। तो यहाँ से मुझे खरीदना है ये metal one two three four five six बहुत सारा खरीदना है। तो अभी ना मैंने सेवन थाउज़ेंड डॉलर्स का जो है मेटल यहाँ से परचेज कर लिया है। वैसे तो वुड की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बट अपने पास वुड ऑलरेडी बहुत सारा पड़ा हुआ है। तो मुझे लगता नहीं है कि इतनी भी ज़्यादा ज़रूरत होगी। अपनी गाड़ी अंदर ले आता हूँ, उसमें लोड कराते हैं। शायद से ना मज़े मज़े में मैंने मेटल थोड़ा ज़्यादा ही परचेस कर लिया है, इतने की तो ज़रूरत भी नहीं थी बट ठीक है यार, ये बाद में भी काम ही आने वाला है। आ, मतलब हर एक छोटी चीज़ भी इसकी ज़रूरत पड़ी जाती है। तो ठीक है, अभी फटाफट से अपनी गाड़ी को यहाँ से बाहर निकालते हैं और चलते हैं सीधा अपने रेंच पे। और वेट, एक मेटल प्लेट पीछे और रह गई थी, इसको भी रखते हैं। तो ये मैं आ चुका हूं अपने रेंच पे वापस। अभी एक काम करते हैं, जितनी भी चीजें मुझे बनानी है ना, सबसे पहले उन सभी का ब्लूप्रिंट मुझे बनाना होगा। तो अपनी गाड़ी को हम लोग यहीं पर खड़े करते हैं। और हाँ, तो ब्लूप्रिंट बनाने के लिए मुझे जाना है सबसे पहले बिल्ड मोड में, और मुझे बना लेना है एक बहुत बड़ा ये रहा। तो ये है ग्रैनरी। इसको अगर हम बना लेंगे ना तो मुझे फूड फिर अपने मतलब जितने भी यहाँ पर आप देख रहे हो ना पिग वगैरह, इनको खिलाने की जरूरत, मतलब खुद जाके डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इससे ऑटोमेटिकली हो जाना चाहिए। आ, वेट, एक काम करता हूँ, इसमें ना थोड़ा सही तरीके से इसको रखूंगा मैं। एक यहाँ पे रखते हैं, दो बना देते हैं क्योंकि बहुत सारे पिग लाने वाला हूँ अगली बारी में, क्योंकि जितने ज़्यादा पिग होंगे उतना ज़्यादा अपना फायदा होगा। दूसरा वाला यहाँ पर लगा देते हैं, शायद से दोनों के दोनों एकदम बराबर गैप में है। ठीक है, हाँ एकदम बराबर गैप में है। नहीं, लेफ्ट वाला थोड़ा सा ज़्यादा लेफ्ट है। ओके, तो अभी एकदम परफेक्ट है। अब मुझे इसके साथ यहाँ पर लगा देना है एक विंड मिल, जिसके थ्रू यहाँ पर अनलिमिटेड पानी का अपना जुगाड़ हो जाएगा। मैं बार बार ही अपने वेल में से मीन्स कुएं में से पानी निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो तीनों चीज़ें एकदम रेडी हो गई है। अब बस मुझे इसमें जो जो मटेरियल लगना है वो ला के लगाना होगा। फॉर एग्जाम्पल इसमें मेरे को 125 मेटल लगाना है और 50 कॉन्क्रीट लगाना है। और मैं कॉन्क्रीट तो हार्डवेयर स्टोर से खरीद के ही नहीं लाया, यानी अभी मुझे वहां पर दोबारा जाना होगा। बाकी ये जो मेटल वाला काम है ये तो फटाफट से कर देते हैं, क्योंकि शायद से विंड मिल में कॉन्क्रीट नहीं लगने वाला, इसमें बस 150 मेटल लगेगा। 50 लगा दिया, 100 और। ओके, तो समझ लो अपना विंड मिल कंप्लीट हो चुका है। वो देखो ऊपर एकदम मस्त पंखा चलना स्टार्ट हो गया है। तो अभी मेरे को मार्केट जाना ही है कॉन्क्रीट लेने के लिए। तो मैं सोच रहा था कि क्यों ना अपना जो बार्न हाउस है इसको भी पूरा का पूरा लगे हाथ कंप्लीट कर देते हैं, क्योंकि इसके अंदर ना एक एक अलग अलग आप कह सकते हो कूप्स बनते हैं बड़े बड़े। वेट रुक जाओ, आ, मैं उसका नाम एग्जैक्टली मुझको याद नहीं है। हाँ, तो मुझे पहले जाना है बार्न हाउस में, और बार्न हाउस में एक एक शेल बार्न स्टोल कहते हैं इसे। तो ये मुझे यहाँ पर बनाना है। जैसे अगर काऊ आती है तो उसको हम लोग इसके अंदर बंद रखने वाले हैं। यहाँ पर एक यहाँ पे लगाते हैं, एक यहाँ लगाते हैं, पूरा का पूरा बार्न हाउस कंप्लीट करेंगे आज। लेफ्ट में भी एक लगेगा, यहाँ पर नहीं लगने वाला एक भी, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा और यहाँ नहीं लगेगा। ओके, तो यहाँ पर भी बहुत सारा सामान मुझे ला के लगाना है, प्लस इसके अंदर मेटल लगेगा और वुडन प्लैंक्स लगेंगे। तो इसको पूरा फिनिश कर देते हैं फटाफट से, इसमें ज्यादा कुछ नहीं लगाना। सारा का सारा मेटल ना पहले मैं अनलोड करा के अंदर ले चलता हूँ। वैसे ना एक मस्त ट्रिक मुझे पता चली है ये वाली रेंच में कि अगर हमें कोई भी चीज़ अगर कहीं ले जानी है ना तो बार बार ही अलग अलग पे क्लिक्स करो सारा का सारा सामान एक ही बार में लोड होकर आ जाता है। ठीक है तो यहाँ पर मेटल मैंने लगा दिया है। अब लगाने wooden plank. Wait wait wait, पहले एक काम करता हूँ, सब में जो मेटल का काम है ना वो पूरा कंप्लीट कर देते हैं, फिर एक ही बार में ला के वुड लगा देंगे। हम्म तो मेटल हो गया डन। अब बस मुझे सब में ट्वेंटी ट्वेंटी वुड लगाना है। तुम लोग हटने वाले हो यहाँ से या नहीं? रुक जाओ, मुझे गेट खोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है गेट मैंने खोला तो ये पक्का बाहर भागने वाले हैं। तो इस वाले स्टॉल में वुड भी कंप्लीट हो गया और ये देखो कंप्लीट होने के बाद कुछ इस टाइप की लुक आने वाली है। बस इसके अंदर लाइट्स नहीं है जो कि अभी मैं ला के लगाता हूँ। हम्म तो अभी ना मैंने बार्न हाउस के अंदर वो सारे के सारे स्टॉल कंप्लीटली बिल्ड कर दिए हैं, बट काफ़ी ज़्यादा ना अंधेरा हो गया है और काफ़ी ज़्यादा दबी दबी सी जगह हो गई है। कहाँ पहले ये बिल्कुल एकदम खुला हुआ करता था, बट ये ना ज़्यादा बेटर है। लेकिन अंधेरा तो मैं दूर कर सकता हूँ और उसके लिए मुझे यहाँ पर ना कुछ ट्यूबलाइट्स लगानी है। रुक जाओ, और ट्यूबलाइट्स के लिए मेटल चाहिए होता है जो कि मेरे पास बहुत ज़्यादा ही पड़ा हुआ है इस टाइम पे। हाँ तो ट्यूबलाइट को हम लोग ऐसे ऐसे खड़े में भी लगा सकते हैं। वेट, मुझे इसे रोटेट करके लगाना है यार। मैं इसको ना ऊपर भी कुछ इस तरीके से लगा देता हूँ, शायद ऐसे ही ज़्यादा बेटर रहेगी और पूरे के पूरे एरिया में लाइट्स भी जाने वाली है। तो हर जगह ना हम लोग ऐसे ट्यूब लाइट्स लगा देते हैं, पहले सारे गेट ओपन करते हैं और एक ही बार में प्लेस करते चलते हैं। बट हाँ, प्लेस करने से पहले ना मैं एक ट्राई कर लेता हूँ कि आखिरकार वो रोशनी कितनी कर रही है और जलने पे अच्छी लग भी रही है या फिर नहीं, क्योंकि अच्छी लगना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रोशनी भले ही ना करे। Let's go. ओ वाओ, नहीं यार सच्ची में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। थोड़ी बहुत लाइट्स ना मुझे बीच में भी लगानी होगी क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी ब्राइटनेस उतनी ज़्यादा नहीं है। आ, अगर हम लोग पूरे में लगाते हैं ना फिर पता चलेगा असली क्वालिटी। तो फटाफट से अभी ट्यूबलाइट्स लगाना स्टार्ट करते हैं। हम्म डन। तो सारी की सारी लाइट्स यहाँ पर मैंने लगा दिया है। अब बस इसके अंदर मुझे मेटल लगा के इसे ऑन करना है। एक यहाँ पर ऑन हो गई। मुझे चेक करना है कि आखिर ये फाइनल लुक कैसी आने वाली है। ये लाइट ना बिल्कुल वार्म है एकदम, थोड़ी बहुत कूल होती ना तो और भी ज़्यादा बढ़िया लगती। ओके, तो बार्न हाउस में बहुत ज़्यादा ट्यूबलाइट्स लग तो गई हैं, बट स्टिल अभी यहाँ पर बहुत ज़्यादा अंधेरा है। कुछ कुछ लाइट्स ना मैंने यहाँ ऊपर भी लगा दिया है ताकि थोड़ी बहुत रोशनी और बढ़ जाए, क्योंकि इस बड़े से बार्न हाउस के हिसाब से ना अभी तक मैंने लाइट्स बहुत कम लगाई थी, बट अभी इसके बाद एकदम मस्त खिल जाना चाहिए। यार ये ना बहुत ज़्यादा ही ऊपर हो गए, मैं तो इसे ऑन भी नहीं, ओ वेट हो गई ऑन, ठीक है। अभी थोड़ी सी ब्राइटनेस अपने इस बार्न हाउस में होना स्टार्ट हो गई है, मतलब कि यहाँ पर लाइट्स लगानी थी मेनली। तो अभी अपना पूरा का पूरा बार्न हाउस दिवाली की रोशनी की तरह जगमगा गया है। मैं आपको एक बार दोबारा से दिखाता हूँ। अभी भी कहीं पर ऐसा नहीं लग रहा कि जैसे थोड़ा बहुत डार्क एरिया हो, मतलब हर एक जगह नजर आ रही है। वैसे भी, भी थोड़ी बहुत ना डार्क थीम है, बट हाँ बिल्कुल एकदम मस्त है। बस जैसे थोड़ी बहुत ऊपर आ रही है ना उतनी लाइट्स नीचे आ जाती तो थोड़ा और बेटर रहता, बट हाँ ठीक है यार, इतना बुरा भी नहीं लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा मस्त हो गया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि थोड़ी बहुत रोशनी ना बाहर भी निकल कर आ रही है बाहर हाउस से कि हाँ सही में अंदर लाइट्स चल रही है। बाकी घर की भी रेनोवेशन करनी है, फिलहाल अभी मुझे ये कंप्लीट करना है। चल के सोते हैं क्योंकि रात के दो बज गए हैं काम करते करते। मुझे नेक्स्ट डे कॉन्क्रीट लेकर आना है और काम खत्म करना है। All right guys good morning मैं सोकर उठ चुका हूँ। एक बारी मुझे बार्न हाउस के अंदर चल के देखने, कहीं ऐसा ना हो कि उन इतनी सारी लाइट्स की वजह से पूरे के पूरे बार्न हाउस के अंदर सुबह के टाइम पे बहुत ज़्यादा रोशनी हो गई है। हाँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई। सुबह के टाइम पे तो और भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा ब्राइट हो गया है। कुछ एक्स्ट्रा ब्राइट भी नहीं हुआ, ना ही कम है। बस इस इलेक्ट्रिसिटी का अब अपने पास बिल ना आ जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट्स लगा दी है। बाकी जितना भी मेटल है, वो मुझे इसके अंदर लगाना है। 125 लगेगा। मेरे पास काफ़ी सारी प्लेट्स हैं। ये मैंने लगा दिया सेम टू सेम पीछे वाले में भी लगाना है। Let's go तो सारा का सारा मेटल मैंने यहाँ पर लगा दिया है। अब मुझे बस हार्डवेयर स्टोर से कॉन्क्रीट खरीद के लाना है। मैं सोच रहा हूँ कि लगे हाथ ना कॉन्क्रीट के साथ मेरी गाड़ी कहाँ पर है? वेट अपनी गाड़ी मैंने शायद लास्ट नाइट अंदर खड़ी ओके वो रही। हाँ तो मैं सोच रहा हूँ कि लगे हाथ ना कॉन्क्रीट के साथ साथ भाई सारे के सारे पिगना मरने वाले हैं, क्योंकि खाना खत्म हो चुका है और इनके पास कुछ भी खाने को नहीं है अभी। एक काम करता हूँ, एक ही बार में ना बहुत सारी चीज़ें खरीद के ले आता हूँ। पहले गेट बंद करो ताकि कोई भी बाहर ना निकले। हाँ तो मैं कह रहा हूँ इनके लिए खाना भी ले आते हैं और थोड़ा बहुत वुड भी ले आते हैं ताकि जो इनके लिए खाने वाला सिस्टम बनाएँगे वो हर एक कूप में मतलब हर एक स्टॉल में मैं अलग अलग बना दूँगा। तो एक गाड़ी लेके जानी पड़ेगी। ओके तो अभी ना मैंने इस पे से ऑलमोस्ट हर एक चीज़ अनलोड कर दिया है। अब फटाफट से इसे अटैच करते हैं और पहुँचते हैं। तो ये मैं पहुँच गया हूँ सीधा हार्डवेयर स्टोर। Let's go. तो अभी फटाफट से ढेर सारे वुडन प्लैंक्स और कंक्रीट खरीद लेते हैं। कंक्रीट के सबसे बड़े वाले 50 केजी के बैग ले लेता हूँ 1000 के। थोड़े एक्स्ट्रा ही लेके चलते हैं ताकि कम ना पड़े मेरे को, क्योंकि याद नहीं है एग्जैक्टली कितने ले जाने थे। बाकी मुझे यहाँ से लेने वुडन प्लैंक्स। सब कुछ मैंने यहाँ से खरीद लिया है, फटाफट से इसे ट्रेलर पे लोड भी करवाते हैं। सब कुछ लोड हो चुका है, फटाफट से अभी चलते हैं रेंच पे वापस। ऑल राइट, तो ये हम लोग <laughs> पहुँच चुके हैं बार्न हाउस पे वापस से। यार ब्रेक क्यों नहीं लगती है इसमें? हाँ तो फटाफट से अपने ट्रेलर को यहीं पर खड़े करते हैं। और पहले ना अभी अंदर चल के तो अभी ना हर एक स्टॉल के लिए मैं फूड बाउल और वाटर बाउल बना के रख देता हूँ, ताकि जो भी एनिमल्स मैं यहाँ पर लाऊँगा उनको खाने पीने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो एक फूड का इधर रखते हैं, इस साइड पे वाटर का रखेंगे। तो पहले हर एक में फूड वाला रख देते हैं, फिर उसके बाद बाकी काम करते हैं। वन एंड टू, कुछ इस टाइप से ये होने वाला है। तो अभी फूड वाले मैंने रख दिए हैं, वाटर वाले मैं इस साइड पे रख देता हूँ। आ, शायद एक में ही अपना काम हो जाएगा, दो दो मुझे रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पिग यार इतना भी पानी नहीं पीते, ये ये खाते ज़्यादा है, पानी कम पीते हैं। ऑल राइट, तो यहाँ पर सभी जगहों पर मैंने ये भी रख दिए हैं। अब बस मुझे इसके अंदर वुड ला के लगानी होगी। ऑल राइट, तो ये हो गया कंप्लीट और साथ ही इसके पीछे वाला भी कंप्लीट हो गया। और मैं सोच रहा हूँ ना बाकी हम लोग बाद में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि अगर अगर थोड़ी देर में मेरे पिग को खाना नहीं मिला तो ये जो दो तीन बचे हुए हैं ना ये भी सारे के सारे मर जाएंगे। वेट, मर जाएंगे नहीं, वो तो बेचारा ये देखो यहाँ पर आगे आके मर गया खाना ना मिलने की वजह से। ये भी खाने की तलाश में पता नहीं कहाँ से बाहर निकल के आ गया यार, मुझे सच्ची में कोई आइडिया नहीं, सारे गेट बंद थे। ठीक है, तो यहाँ पर एक ये वाली जो मशीन है वो बन चुकी है, ग्रेनरी मशीन, और सेकंड ग्रेनरी मेरे से बोला ही नहीं जा रहा है। ठीक है, तो ये हो गया है।
अभी मुझे इसमें फ़ीड पूरा फुल करना है तो यहाँ पर टू थाउज़ेंड डॉलर्स लगेंगे और इसके अंदर पूरा भर चुका है। तो यानी सारा का सारा फ़ूड मैं इससे भर सकता हूँ। वाओ, मुझे ही नहीं पता था। एक बारी मैं अंदर चल के देखता हूँ क्या वो भरे या फिर नहीं। हाँ इसके अंदर पानी आ चुका है और इसके अंदर फ़ूड आ चुका है। भाई ये सच्ची में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। आ, अभी मेरे पिग को खाने की कोई कमी नहीं पड़ने वाली। पानी भी आप लोग देखो इसके अंदर पूरा 21 इनफाइनाइट भरा हुआ है, यानी मुझे थोड़े बहुत और बना देने चाहिए। सही है यार, अब जो मेरे बचे कुछ पिग है ना वो मरेंगे नहीं। बस यहाँ पर जो बाकी एरिया है ना उसे भी हम लोग फटाफट से कंप्लीट कर देते हैं वुड लगा लगा के। तो सब कुछ हो गया है डन। आज के लिए मेरे हिसाब से इतना ही। हमने भाई बहुत सारा काम कर दिया, मतलब हर एक चीज़ आज हमने बना डाली है जिसकी हमें इतने दिनों से प्रॉब्लम आ रही थी। अब मुझे कुछ नहीं करना, पिग ला के पालने हैं और इसके थ्रू मुझे सारा का सारा फूड ना भर देना है। मुझे एक एक बारी जाके वहाँ से वीट बैग्स लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहीं से मैं पूरे के पूरे बार्न हाउस के जितने भी बाउल्स हैं उन सभी में फूड भर सकता हूँ। बट यार एक प्रॉब्लम है कि जो अपनी चिकन्स है ना यार, इनसे भी बहुत सारे एग मिलते हैं और इनसे भी बहुत प्रॉफिट हो सकता है। तो इनका भी कुछ सोचना पड़ेगा। मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना मैं क्या कर सकता हूँ इनसे ज्यादा पैसा कमाने के लिए। तो चलो गाइस, आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। इस वीडियो पर एम करते हैं five lakh fifty thousand like के लिए। और हाँ यार, मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना है कि मुझे अपना हाउस रेनोवेट करने के लिए उसके अंदर क्या क्या लगाना चाहिए। और अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। बाकी यार आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।